लीजिए सुनिए देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास, चंद्रकांता के चौथे भाग का इक्कीसवां बयान, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। सिद्धनाथ योगी ने कहा, पहले इस खोह का दरवाज़ा खोल मैं इसके अंदर पहुँचा और पहाड़ी के ऊपर एक दर्रे में बेचारी चंद्रकांता को बेबस पड़े हुए देखा। अपने गुरु से मैं सुन चुका था कि इस खोह में कई छोटे छोटे बाग हैं जिनका रास्ता उस चश्मे में से है जो खोह में बह रहा है। खोह के अंदर आने पर आप लोगों ने उसे ज़रूर देखा होगा, क्योंकि खोह में उस चश्मे की खूबसूरती भी देखने के काबिल है। सिद्धनाथ की इतनी बात सुनकर सभी ने हूँ हाँ कह के सिर हिलाया। इसके बाद सिद्धनाथ योगी कहने लगे, मैं लंगोटी बांधकर चश्मे में उतर गया और चश्मे में इधर से उधर और उधर से इधर घूमने लगा। यकायक पूरब तरफ़ जल के अंदर एक छोटा सा दरवाज़ा मालूम हुआ। गोता लगाकर उसके अंदर घुसा। आठ दस हाथ तक बराबर जल मिला। इसके बाद धीरे धीरे जल कम होने लगा। यहाँ तक कि कमर तक जल हुआ। तब मालूम पड़ा कि ये कोई सुरंग है जिसमें चढ़ाई के तौर पर ऊँचे की तरफ़ चला जा रहा हूँ। आधा घंटे चलने के बाद मैंने अपने को इस बाग में, जिसमें आप बैठे हैं, पश्चिम और उत्तर के कोण में पाया और घूमता फिरता इस कमरे में पहुँचा। हाथ से इशारा करके, ये देखिए दीवार में जो अलमारी है, असल में वो अलमारी नहीं दरवाज़ा है, लात मारने से खुल जाता है। मैंने लात मारकर ये दरवाज़ा खोला और इसके अंदर घुसा। भीतर बिल्कुल अंधकार था। लगभग दो सौ कदम जाने के बाद दीवार मिली। इसी तरह वहाँ भी लात मारकर दरवाज़ा खोला और ठीक उसी जगह पहुँचा, जहाँ कुमारी चंद्रकांता और चपला बेबस पड़ी रो रही थी। मेरे बगल से ही एक दूसरा रास्ता उस चुनार गढ़ वाले तिलिस्म को गया था, जिसके एक टुकड़े को कुमार ने तोड़ा है। मुझे देखते ही ये दोनों घबरा गई। मैंने कहा, तुम लोग डरो मत, मैं तुम दोनों को छुड़ाने आया हूँ। ये कहकर जिस राह से मैं गया था, उसी राह से कुमारी चंद्रकांता और चपला को साथ ले इस बाग में लौट आया। इतना हाल, इतनी कैफियत, इतना रास्ता तो मैं जानता था। इससे ज़्यादा इस खोह का हाल मुझे कुछ भी मालूम न था। कुमारी और चपला को खोह के बाहर कर देना या घर पहुँचा देना मेरे लिए कोई बड़ी बात न थी। मगर मुझको ये मंजूर था कि ये छोटा सा तिलिस्म कुमारी के हाथ से टूटे और यहाँ का माल असबाब इनके हाथ लगे। मैं क्या सभी कोई इस बात को जानते होंगे और सभी को यकीन होगा कि कुमारी चंद्रकांता को इस कैद से छुड़ाने के लिए ही कुमार चुनारगढ़ वाले तिलिस्म को तोड़ रहे थे। माल खजाने की इनको लालच न थी। अगर मैं कुमारी को यहाँ से निकालकर आपके पास पहुँचा देता तो कुमार उस तिलिस्म को तोड़ना बंद कर देते और वहाँ का खजाना भी यों ही रह जाता।
मैं आप लोगों की बढ़ती चाहने वाला हूँ। मुझे ये कब मंजूर हो सकता था कि इतना माल असबाब बर्बाद जावे और कुमार या कुमारी चंद्रकांता को न मिले। मैंने अपने जी का हाल कुमारी और चपला से कहा और ये भी कहा कि अगर मेरी बात न मानोगी तो तुम्हें इसी बाग में छोड़कर चला जाऊँगा। आखिर लाचार होकर कुमारी ने मेरी बात मंजूर की और कसम खाई कि मेरे कहने के खिलाफ कोई काम न करेगी। मुझे ये तो मालूम ही न था कि यहाँ का माल असबाब क्यों कर हाथ लगेगा और इस खजाने की ताली कहाँ है। मगर ये यकीन हो गया कि कुमारी जरूर इस तिलिस्म की मालिक होगी। इसी फिक्र में दो रोज तक परेशान रहा। इन बागों की हालत बिल्कुल खराब थी, मगर दो चार फलों के पेड़ ऐसे थे कि हम तीनों ने भूख की तकलीफ न पाई। तीसरे दिन पूर्णिमा थी। मैं उस बावली के किनारे बैठा कुछ सोच रहा था। कुमारी और चपला इधर उधर टहल रही थी। इतने में चपला दौड़ी हुई मेरे पास आई और बोली, जल्दी चलिए, इस बाग में एक ताज्जुब की बात दिखाई पड़ी है। मैं सुनते ही उठ खड़ा हुआ और चपला के साथ वहाँ गया जहाँ कुमारी चंद्रकांता पूरब की दीवार तले खड़ी गौर से कुछ देख रही थी। मुझे देखते ही कुमारी ने कहा, बाबा जी देखिए, इस दीवार की जड़ में एक सुराख है जिसमें सफेद रंग की बड़ी बड़ी चींटियाँ निकल रही हैं। ये क्या मामला है? मैंने अपने उस्ताद से सुना था कि सफेद चींटियाँ जहाँ नजर पड़े समझना चाहिए कि वहाँ जरूर कोई खजाना या खजाने की ताली है। ये ख्याल करके मैंने अपनी कमर से खंजर निकाल कुमारी के हाथ में दे दिया और कहा कि तुम इस जमीन को खोदो। अस्तु मेरे कहे मुताबिक कुमारी ने उस जमीन को खोदा। हाथ ही भर के बाद कांच की छोटी सी हांडी निकली जिसका मुंह बंद था। कुमारी के ही हाथ से वो हांडी मैंने तोड़वाई। उसके भीतर किसी किस्म का तेल भरा हुआ था जो हांडी के टूटते ही बह गया और ताली का एक गुच्छा उसके अंदर से मिला, जिसे पाकर मैं बहुत खुश हुआ। दूसरे दिन कुमारी चंद्रकांता के हाथ में ताली का गुच्छा देकर मैंने कहा, चारों तरफ घूम घूम कर देखो, जहां ताला नजर पड़े इन तालियों में से किसी ताली को लगाकर खोलो, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूं। मुख्तसर ही मैं बयान करके इस बात को खत्म करता हूं। उस गुच्छे में तीस तालियां थीं। कई दिनों में खोजकर हम लोगों ने तीसों ताले खोले। तीन दरवाजे तो ऐसे मिले जिनसे हम लोग ऊपर ही ऊपर इस तिलिस्म के बाहर हो जाएं। चार बाग और तेईस कोठरियां असबाब और खजाने की निकली, जिनमें हर किस्म का अमीरी का सामान और बेहद खजाना मौजूद था। जब ऊपर ही ऊपर तिलिस्म से बाहर हो जाने का रास्ता मिला, तब मैं अपने घर गया और कई लौंडियां और जरूरी चीजें कुमारी के वास्ते लेकर फिर यहां आया। कई दिनों में यहां के सब ताले खोले गए। तब तक यहां रहते रहते कुमारी की तबीयत घबरा गई। मुझसे कई दफे उन्होंने कहा कि मैं इस तिलिस्म के बाहर घूमना फिरना चाहती हूं। बहुत जिद करने पर मैंने इस बात को मंजूर किया। अपनी कारीगरी से इन लोगों की सूरत बदली और दो तीन घोड़े भी ला दिए जिन पर सवार होकर ये लोग कभी कभी तिलिस्म के बाहर घूमने जाया करती। इस बात की ताकीद कर दी थी कि अपने को छिपाए रहें, जिससे कोई पहचानने ना पावे।
इन्होंने भी मेरी बात पूरे तौर पर मानी और जहाँ तक हो सका अपने को छिपाया। इस बीच में धीरे धीरे इन बागों की भी दुरुस्ती की गई। कुंवर बीरेंद्र सिंह ने उस तिलिस्म का खजाना हासिल किया और यहाँ का माल असबाब जो कुछ छिपा था कुमारी को मिल गया। जयसिंह की तरफ़ देखकर, आज तक ये कुमारी चंद्रकांता मेरी लड़की या मालिक थी, अब आपकी जमा आपके हवाले करता हूँ। महाराज शिवदत्त की रानी पर रहम खाकर कुमारी ने दोनों को छोड़ दिया था और इस बात की कसम खिला दी थी कि कुमार से किसी तरह की दुश्मनी न करेंगे, मगर उस दुष्ट ने न माना। पुराने साथियों से मुलाकात होने पर बदमाशी पर कमर बांधी और कुमार के पीछे लश्कर की तबाही करने लगा। आखिर लाचार होकर मैंने उसे गिरफ़्तार किया और इस खोह में उसी ठिकाने फिर ला रखा जहाँ कुमार ने उसे कैद करके डाल दिया था। अब और जो कुछ आपको पूछना हो पूछिए, मैं सब हाल कह आप लोगों की शंका मिटाऊं। सुरेंद्र सिंह, पूछने को तो बहुत सी बातें थी, मगर इस वक्त इतनी खुशी हुई है कि वे तमाम बातें भूल गया हूँ। क्या पूछूँ? खैर, फिर किसी वक्त पूछ लूँगा। कुमारी की मदद आपने क्यों की? जयसिंह, हाँ, यही सवाल मेरा भी है, क्योंकि आपका हाल जब तक नहीं मालूम होता तबीयत की घबराहट नहीं मिटती। तिस पर आप कई दफे कह चुके हैं कि मैं योगी महात्मा नहीं हूँ। ये सुनकर हम लोग और भी घबरा रहे हैं कि अगर आप वो नहीं हैं जो सूरत से ज़ाहिर है तो फिर कौन है? बाबा, खैर ये भी मालूम हो जाएगा। जयसिंह कुमारी चंद्रकांता की तरफ़ देखकर, बेटी क्या तुम भी नहीं जानती कि ये योगी कौन है? चंद्रकांता हाथ जोड़कर, मैं तो सब कुछ जानती हूँ, मगर कहूँ क्यों कर? इन्होंने तो मुझसे सख्त कसम खिला ली है, इसी से मैं कुछ भी नहीं कह सकती। बाबा, आप जल्दी क्यों करते हैं? अभी थोड़ी देर में मेरा हाल भी आपको मालूम हो जाएगा। पहले चलकर उन चीज़ों को तो देखिए जो कुमारी चंद्रकांता को इस तिलिस्म से मिली हैं। जयसिंह, जैसी आपकी मर्ज़ी। बाबा जी उसी वक्त खड़े हुए और सभी को साथ ले दूसरे बाग की तरफ़ चले। अभी आप सुन रहे थे देवकीनंदन खत्री के लिखे उपन्यास चंद्रकांता के चौथे भाग का इक्कीसवां बयान, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।